Hello and welcome to Techinfo YT. तो प्रीवियस वीडियो में हमने यहाँ पर यूज़र के लिए एक्शन और रिड्यूसर फंक्शन क्रिएट किया था और उसको स्टोर के ऑब्जेक्ट के अंदर जो सक्सेसफुली स्टोर कराया था, यानी कि ऐड किया था। तो यहाँ पे आप रिडक्स डेव टूल में चेक कर सकते हैं, हमारे पास रजिस्टर यूज़र रिड्यूसर है और उसके अंदर हमारे पास स्टेट है। अब हमको क्या करना है, सबसे पहले बैकएंड में जो है यूजर के लिए मॉडल क्रिएट करना है और फिर जो है वहां पर राउट क्रिएट करना है, जिसकी मदद से हम जो है जब भी यूजर रजिस्टर करे तो वो डेटा जो है डेटाबेस में स्टोर होना चाहिए। तो चलते हैं वापस विजुअल स्टूडियो कोड पर और आपको जाना है बैकएंड यानी सर्वर के फोल्डर के अंदर और यहाँ पर हमारे पास है मॉडल्स का एक फोल्डर। तो यहाँ पे हम एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे और इसका नाम हम रख सकते हैं यूजर मॉडल डॉट जे एस। तो पहले हमने पिज्जा मॉडल क्रिएट किया था, अब हम क्रिएट कर रहे हैं यूजर मॉडल, जिसके अंदर हम जो है यूजर की वैल्यूज को जो है यहाँ पर डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, स्कीमा डिजाइन करना है। तो आप mongoose का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, mongoose को जो है यहाँ पर इंपोर्ट करना। तो इंपोर्ट के बदले हम नोड में क्या करते हैं, रिक्वायर करते हैं, const mongoose require of mongoose. तो mongoose का पैकेज हमने यहाँ पर रिक्वायर कर लिया। अब इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं, स्कीमा क्रिएट कर सकते हैं। तो लिखना है कॉन्स्ट, फिर यहाँ पर यूजर के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पे लिखेंगे user schema equal to mongoose dot schema, S capital में लिखे आप, और इस स्कीमा के अंदर हमको जो है ऑब्जेक्ट यहाँ पर डिफाइन करना पड़ता है। तो ऑब्जेक्ट में हमको क्या चाहिए, देखिए हमारे पास कौन से फील्ड्स हैं, नेम है, ईमेल है, पासवर्ड है, कंफर्म पासवर्ड और फिर है और कुछ भी नहीं है ना। तो तीन चार फील्ड है, तो यहाँ पर हमको वो रिक्वायर करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर पहली फील्ड है नेम। नेम के अंदर हमको क्या करना है, यहाँ पर इसका टाइप डिफाइन करना पड़ेगा कि नेम जब भी यूजर इंटर करेगा तो वो स्ट्रिंग होना चाहिए या फिर नंबर होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको लिखना है टाइप और ये रहेगा स्ट्रिंग, और इसके बाद में हम क्या कर देंगे, यहाँ पे रिक्वायर कर देंगे इसको ट्रू। ट्रू को आप क्या करें, यहाँ पर एरे में लिखें, साथ ही में हम जो है यहाँ पर एक मैसेज भी यूजर को शो करा सकते हैं, जैसे कि नेम इज रिक्वायर्ड. अब इसके बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पर ईमेल के लिए भी सेम इसी तरीके से लिखना है। तो ईमेल और यहाँ पर इसका टाइप आप डिफाइन कर देंगे, टाइप रहेगा स्ट्रिंग, रिक्वायर्ड ये भी एरे में लिखें आप और इसको कर दे ट्रू, और इसके बाद में यहाँ पे हम एक मैसेज छोड़ देंगे ईमेल इज रिक्वायर्ड. और थर्ड वन है हमारे पास पासवर्ड। पासवर्ड के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसका टाइप स्ट्रिंग कर देंगे। सेम हमारे पास स्ट्रिंग ही है क्योंकि हमारे पास अभी न्यूमेरिक डेटा नहीं है। जब ऑर्डर्स का हम क्रिएट करेंगे तब जो है हमारे पास न्यूमेरिक्स डेटा रहेगा। तो इसको भी ट्रू कर देना है और यहाँ पे हम लिखेंगे पासवर्ड इज रिक्वायर्ड. ये सर्वर साइड वैलिडेशन रहेगा जिसको हम फ्रंट एंड पर भी डिस्प्ले करा सकते हैं। पासवर्ड के बाद में हमारे पास क्या है, यहाँ पर इज एडमिन की एक प्रॉपर्टी हम ऐड कर देंगे क्योंकि हमको एडमिन पैनल भी क्रिएट करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको भी डिफाइन कर देंगे और इसका टाइप जो रहेगा वो रहेगा बुलियन, और यहाँ पे हम डिफॉल्ट कर देंगे फॉल्स, यानी कि हर कोई जो रजिस्टर करेगा वो डिफॉल्ट में जो है एडमिन नहीं रह सकता।
हम जो है स्पेसिफिक वहाँ पर एडमिन पैनल के अंदर एक मेन मास्टर पासवर्ड बनाएंगे, उसके बाद में जो है वहाँ से हम और मल्टीपल एडमिन्स भी क्रिएट कर पाएंगे। तो आई थिंक इतनी फील्ड्स काफ़ी है और कंफर्म पासवर्ड की तो हमको ज़रूरत नहीं है, हम वर्चुअल फील्ड भी क्रिएट कर सकते हैं या फिर हमारे पास क्लाइंट पे ही वैलिडेशन करा के उसको छोड़ देंगे। अब यहाँ पे देखिए जहाँ पर ये स्कीमा एंड हो रहा है उसके बाद में आप क्या करें, यहाँ पर एक और ऑब्जेक्ट क्रिएट करें और यहाँ पे आप लिखें टाइम स्टैम्प्स और इसको आप कर दे ट्रू। तो जब भी यहाँ पर न्यू यूजर क्रिएट होगा तो उसका जो है टाइम भी यहाँ पर ऑटोमेटिकली कैप्चर हो जाएगा। और इन दी एंड हमको क्या करना है, यहाँ पर को एक्सपोर्ट करना है। तो आपको लिखना है मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट और यहाँ पे आपको लिखना है mongoose डॉट, यहाँ पे इसके आगे मॉडल लिखना है और मॉडल के अंदर यहाँ पे हमारे पास है यूजर। तो ये हमारे collection का नाम रहेगा यूजर, और किसके बेसिस पे करना है, हमने जो ऊपर collection क्रिएट किया है यूजर स्कीमा का, उसके बेस पे यहाँ पर क्रिएट करना है हमको। यहाँ पर ये यूजर स्कीमा और ये यूजर स्कीमा सेम है। तो इतना लिख के आप इसको सेव कर लें। तो सेव होने के बाद अब हमको क्या करना है, इसके लिए राउट क्रिएट करना है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, राउट्स के फोल्डर के अंदर जाएंगे और यहाँ पर से एक न्यू फाइल क्रिएट करेंगे और इसका नाम हम रख सकते हैं यूजर राउट्स डॉट जेएस। और हमको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले रिक्वायर करना है एक्सप्रेस को। तो कॉन्स्ट एक्सप्रेस रिक्वायर ऑफ यहाँ पर एक्सप्रेस, एक्सप्रेस यहाँ पर रिक्वायर हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, राउटर ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कॉन्स्ट और यहाँ पे आपको लिखना है राउटर, और ये कहाँ से आएगा, ये एक्सप्रेस के ऑब्जेक्ट के अंदर से आएगा। तो यहाँ पर एक्सप्रेस डॉट यहाँ पे आपको लिखना है राउटर। तो const router is equals to express dot router of. इसके बाद में हमारे पास क्या है, यूजर मॉडल है, तो उसको भी इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो const user is equal to require of और फिर आपके फाइल का पाथ, तो डॉट डॉट स्लैश एक फोल्डर अप, और इसके बाद में हमारे पास है मॉडल्स का फोल्डर और उसके अंदर है हमारे पास यूजर मॉडल। तो अब हम यहाँ पर राउट क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखना है आपको राउटर और यहाँ पर पोस्ट का मेथड रहेगा, तो इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पर पोस्ट लिखना है। उसके बाद में हमको यहाँ पर यूआरएल पैटर्न लिखना है, तो स्लैश एपीआई स्लैश यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, या फिर सिंपल हम क्या करेंगे, यहाँ पर रजिस्टर कर देंगे और हम जो है हमारे रूट के अंदर जो है एपीआई और यूजर का जो है पाथ वहां पर ऐड कर देंगे बाकी का। तो यहाँ पे हमारा पाथ अभी के लिए है रजिस्टर, और इसके बाद में हमारे पास होता है कॉल बैक फंक्शन। तो यहाँ पे आपको पैरेंथेसिस लिखना है, उसके अंदर as argument request and response, और यहाँ पर एरो फंक्शन आपको ऐड करना पड़ता है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है डीस्ट्रक्चर कर लेंगे यूजर से जो भी हमको डेटा मिल रहा है, कहाँ से मिलेगा हमको, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी से। क्या मिलेगा हमको यहाँ पर, नेम मिलेगा, नेम के बाद में हमारे पास है ईमेल, फिर पासवर्ड। इस एडमिन तो डिफॉल्ट फॉल्स ही रहेगा, तो हमको रजिस्ट्रेशन के टाइम पे डिफाइन करने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। और हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक न्यू वेरिएबल बनाएंगे जिसकी मदद से जो है हम इसको स्टोर करा देंगे, हमारे यूजर मॉडल के थ्रू जो है डेटाबेस में स्टोर करा देंगे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ const new user equal to, यहाँ पे लिखना है आपको फिर न्यू user. अब ये user जो है हमारे मॉडल को रिप्रेजेंट कर रहा है और इसके अंदर एज अ आर्ग्यूमेंट हम क्या करेंगे, यहाँ पर नेम, ईमेल और पासवर्ड को जो है पास करा देंगे। इसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्राई कैच ब्लॉक का इस्तेमाल करेंगे कि रिक्वेस्ट सक्सेसफुली जो है यहाँ पर सेंड हो रही है या नहीं। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर ट्राई कैच इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहे तो then चेन ब्लॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे ट्राई करेंगे न्यू user. तो ये वाला न्यू user हमको क्या करना है, इसको सेव करना है। तो यहाँ पे सेव का मेथड। अब जैसे ही सेव हो तो यहाँ पे हम एक और रिस्पॉन्स सेंड कर देंगे, रिस्पॉन्स और यहाँ पे स्टेटस, और इसको हम कर देंगे 200 यानी ओके। और यहाँ पे हम जेसन रिस्पॉन्स सेंड करेंगे और इसके अंदर हम जो है मैसेज यहाँ पर शो करा सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, क्या करते हैं हम यहाँ पे सक्सेस, यहाँ पे मैं लिखता हूँ सक्सेस ट्रू और यहाँ पे एक मैसेज भी दे देंगे, मैसेज रजिस्टर सक्सेस। तो इस तरीके से आप कुछ भी यहाँ पर मैसेज दे सकते हैं और इतना लिख के इसको आप सेव कर ले। और हम क्या करते हैं, यहाँ पर कैच में भी जो है एरर के लिए बना देते हैं। तो यहाँ पे आपको लिखना है रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस। स्टेटस में हम क्या कर सकते हैं 400 सर्वर से रिलेटेड इशू, और यहाँ पे इसको एक जेसन रिस्पॉन्स दे देंगे हम और इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, एक मैसेज दे देंगे। क्या करते हैं हम इसका मैसेज के अंदर सिंपली जो एरर हमको कैच के अंदर मिलेगा यहाँ पर हम प्रिंट करा देंगे। तो इतना लिख के आप इसको सेव कर ले। नीचे आप क्या करें, फाइल को जो है एक्सपोर्ट कर दे। तो यहाँ पे आप लिखे export, sorry module dot export करना पड़ेगा, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स, और यहाँ पे हमको राउटर ऑब्जेक्ट को एक्सपोर्ट करना है। तो सक्सेसफुली जो है राउट क्रिएट हो चुका है। अब हमको क्या करना है, हमारे मेन सर्वर डॉट जेएस की फाइल में भी यहाँ पर इंपोर्ट करना है। तो देखिए हमने यहाँ पर पिज्जास के लिए ऐड किया था, तो उसी तरीके से अब हमको क्या करना है, यहाँ पर user के लिए भी करना है। तो आपको क्या लिखना है, ऐप डॉट यूज, और यहाँ पे हमारे पास क्या है, सबसे पहले यूआरएल पैटर्न, तो एपीआई, और इसके बाद में हमारे पास है यूजर्स। ये रहा। तो हमको क्या करना है, हमारी फाइल का पाथ यहाँ पर ऐड करना है, तो रिक्वायर आपको करना है और यहाँ पे डॉट स्लैश, और हमारे पास राउट्स का अगेन सेम फोल्डर रहेगा, और उसके बाद में हमारे पास क्या रहेगा, user का जो है राउट रहेगा। आई थिंक इतना काफी है, इतना लिख के हम इसको सेव कर लेते हैं। और अब हम क्या करेंगे, चेक करेंगे इसको पोस्टमैन में, या फिर हम क्या करते हैं डायरेक्टली फ्रंट एंड पर चेक कर लेते हैं। तो आप क्या करें, आप क्लाइंट फोल्डर के अंदर जाएं और यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमारे पास था रजिस्ट्रेशन का ना, तो स्क्रीन, और यहाँ पर हमारे पास है रजिस्टर स्क्रीन। इसके अंदर हम क्या करेंगे, सबसे पहले इंपोर्ट कर देंगे हमारे एक्शन को, और रिडक्स का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर यूज सेलेक्टर और डिस्पैच को भी इंपोर्ट कर देंगे। तो use selector and use dispatch, make sure spelling सही हो, मैं एक बार फिर से चेक कर लूंगा। और यहाँ पे हमको रिएक्ट रिडक्स में से जो है इसको इंपोर्ट करना है। इसके बाद में अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे हमारे एक्शन को। तो यहाँ पर हमारे पास था user का एक्शन ना, register user action, I think register user action, कंट्रोल स्पेस करता हूँ, देखता हूँ ऑटो सजेशन में यहाँ पर ऑप्शन आता है या नहीं। तो ऑटो सजेशन में तो ऑप्शन नहीं आ रहा। मैं क्या करता हूँ, इंपोर्ट समथिंग फ्रॉम यहाँ पर एक्शन, हमारे फाइल का पाथ दे देता हूँ। तो डॉट डॉट स्लैश एक्शन का फोल्डर और उसके अंदर हमारे पास है यहाँ पर user के लिए हमने एक्शन क्रिएट किया था, तो वो फाइल को हमको यहाँ पर इंपोर्ट करना है। और यहाँ से मैं एक बार ऑटो सजेशन में चेक कर लेता हूँ ताकि हमको जो स्पेलिंग मिस्टेक ना मिले, इसलिए हम यहाँ पर इस तरीके से लिख रहे हैं। तो रजिस्टर user के नाम से हमारे पास। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिस्पैच करेंगे। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, डिस्पैच का वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, डिस्पैच का वेरिएबल बना देंगे कॉन्स, और यहाँ पे dispatch equal to use dispatch, और यहाँ से फंक्शन रिमूव कर देता हूँ मैं, और ये एम्प्टी रहेगा। यहाँ पे यूज डिस्पैच भी हमने ऐड कर दिया। अब हम क्या कर सकते हैं, इसको डिस्पैच कर सकते हैं। तो कहाँ पर हम करेंगे, हमारे पास रजिस्टर हैंडलर था, राइट, और इसमें हम क्या कर रहे थे, कंसोल डॉट लॉग कर रहे थे ना अभी तक। तो अब हम क्या करेंगे, डायरेक्टली जो है डिस्पैच कर देंगे। तो डिस्पैच, और डिस्पैच के अंदर हमारे पास है एक्शन रजिस्टर user, और एज आर्ग्यूमेंट में हम क्या पास करेंगे, user को पास कर देंगे। तो ये user अब हम यहाँ पर सेंड करा रहे हैं। इतना लिख के आप इसको सेव कर लें और चलते हैं हम ब्राउजर पर और ऐप को रिलोड कर देते हैं एक बार। देखिए यहाँ पे हमारे पास कुछ एरर है, इंपोर्ट एक्सियोस फ्रॉम, तो कहाँ पर है ये, user एक्शन के अंदर। तो चलिए इसको फिक्स कर लेते हैं, एक्शन, और फिर हमारे पास user एक्शन, और यहाँ पर देखिए हमको इसको सिंगल या फिर डबल कोटेशन में लिखना पड़ता है। इतना लिख के इसको सेव कर लें, वापस चलते हैं और फिर से रिलोड कर देते हैं एप्लीकेशन को। तो इस टाइम परफेक्टली काम कर रहा है सक्सेसफुली, जो है यहाँ पर हमारा फॉर्म भी शो हो रहा है और कोई एरर अभी हमारे पास नहीं है और स्टेट भी हमारी फिलहाल के लिए एम्प्टी है। अब हम यहाँ पे कुछ भी डेटा ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ वैल्यूज को ऐड करते हैं, जैसे नेम में techinfoyt, ईमेल में हम करते हैं techinfoyt@gmail.com, password में one two three four five six, again one two three four five six, और ये चेक बॉक्स तो डमी है। सिंपली हम जो है रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो देखते हैं क्या आता है, एरर आता है या फिर डेटा सक्सेसफुली जो है डेटाबेस में स्टोर होता है। तो क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रिक्वेस्ट फेच हुई है। देखिए यहाँ पर सक्सेस का भी यहाँ पर हमको मिल रहा है, जैसे लोडिंग फॉल्स और यहाँ पर सक्सेस ट्रू। तो इसको कंफर्म करने के लिए हम क्या करते हैं, डेटाबेस में एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं डेटाबेस ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए अभी फिलहाल मेरे पास एक ही कलेक्शन है पिज़्ज़ा का। मैं क्या करता हूँ, इसको जो है रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार। तो देखिए यहाँ पे सक्सेसफुली जो है यूजर्स का भी हमारे पास कलेक्शन आ चुका है। अब मैं इसको ओपन कर लेता हूँ और चेक करते हैं। तो देखिए हमारे पास यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट्स आ चुके हैं। आई थिंक डबल क्लिक हो गया मेरे से। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, देखिए एक को ओपन कर लेता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे आई थिंक कुछ ग्लिच था जिसकी वजह से हमको दो यहाँ पर शो हो रहे थे। तो मैंने रिफ्रेश किया तो ये बराबर हो गया। अब इसको क्या करते हैं हम यहाँ पर एज अ जेसन व्यू में जो है चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे व्यू और यहाँ पर देखिए ऑब्जेक्ट आईडी है अंडरस्कोर में, फिर इज एडमिन जो है फॉल्स है, और यहाँ पर हमारे पास चेक कर सकते हैं name techinfo yt, और पासवर्ड भी बराबर से आ रहा है। अभी पासवर्ड भी तो इनक्रिप्ट करना है ना, तो वो हम बाद में देख लेंगे, इतना कोई अभी दिक्कत की बात नहीं है। अभी तो फिलहाल जो हमारा परफेक्टली काम कर रहा है। और देखिए क्रिएटेड एट, अपडेटेड एट दोनों का भी जो है आईएसओ डेट फॉर्मेट आ रहा है, तो इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है। और ये वी वन जो है ये डिफ़ॉल्ट होता है mongodb में, हम इसको प्रिवेंट नहीं कर सकते आई थिंक, मगर इसको हाइड कर सकते हैं हम डिस्प्ले कराते टाइम, तो वो सब तो हम बाद में देखेंगे। अभी फ़िलहाल देखिए सक्सेसफुली जो है यहाँ पर वैल्यूज़ आ रहे हैं। एक और बार हम यहाँ पर ट्राई कर लेते हैं, और यहाँ पर आप चाहे तो इसको क्लियर भी कर सकते हैं। इसके बाद में जैसे ही रजिस्टर पर क्लिक हो तो यहाँ से जो है डेटा रिमूव हो जाए। तो ये फंक्शनलिटी मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ, एटलीस्ट आप इतना तो कर ही सकते हैं। सो बेस्ट ऑफ लक। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, फिर से कुछ नाम ऐड कर देता हूँ, जैसे कि like, like at the rate subscribe at YouTube dot com, password same रहने देते हैं और हम रजिस्टर पर क्लिक करते हैं। तो देखिए फिर से जो है user रजिस्टर सक्सेस कॉल हुआ है यहाँ पर एक्शन। वापस डेटाबेस में चलते हैं और हम जो है इसको रिफ्रेश कर देते हैं। तो राइट क्लिक कर दें आप कहीं पर, या फिर री एग्जीक्यूट क्यूरी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास दूसरा डेटा भी आ चुका है। तो परफेक्टली हमारे पास जो है user रजिस्टर हो रहा है। सो आई होप आपके समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।